अगले मेने होने वाला है कुछपा टू के धमाकेदार आइटम सौंग से बड़ा धमाका इस बार अलु अर्जुन दिशा पटानी संग लगाएंगे ठुमके बॉलिवूड से लेकर टॉलिवूड यात की पुरे इंडियन सिनेमा में एक अब ऐसी फिल्म बची है जिसका हर कोई बेस अबरी से इंतजार कर रहा है हलाकि इससे पहले कई सारी फिल्में थी जिन में पठान थी केजेप चैप्टर टू थी आरारार थी पर अब ये सारी फिल्में रिलिज हो चुकी है बस अब इंतजार है तो एक ऐसी फिल्म का जो इंडियन सिनेमा में एक हजार करोर से भी ज्यादा कलेक्शन कर सकती है और वो फिल्म है पुषपा टू जिसका नाम है पुषपा दरूल ये फिल्म का शूर्ट शुरू हो चुका है जिसके जानकारी खुद मेकर्स ने एक जबर्दस अनाउंस्मेंट टीजर से दी थी जिन में मैं अल्लो अरजुन का बड़ा स्लुक देखने को मिला था सब को लग रहा था कि पुषपा की मौत हो चुकी है हर कोई पुषपा को ढूण रहा था याद तक कि टीजर में वो भी सुनने को मिलता है कि पुषपा को 6 गोले धागी गई है और फिर सब को यकिन हो जाता है कि पुषपा मर गया है और ऐसे में ही एक वीडियो सामने आता है जहाँ पुषपा को जंगल में देखा जाता है फिर क्या टीजर के आखरी के चंज से अगर आपको बहर पसंद आएंगे और अभी तक तो आपने देख भी लिया होगा जो कि काफी जबरदस्त है लेकिन ये तो सिर्फ टीजर है वो भी अनाॉंस्मेंट टीजर अभी तो ये फिल्म का अफ़्ीशल टीजर आएगा ट्रेलर आएगा फिर एक से बढ़कर एक भी गाने आएंगे ओवराल ये फिल्म का अभी असली दमाखत हम आभी बाकी है पता जी कि ये फिल्म का जो आइटम सॉंग होगा वो काफी जबरदस्त होगा आइटम सॉंग वो ग्रांड लेवल पर सूट किया जाएगा जहाँ पर अल्लो अरजुन के साथ दिशा पतानी नजर आएगी जी आपने बिल्कुल सही सुना पिछले फिल्म में अल्लो अरजुन के साथ समन था थी इस बात दिशा पतानी नजर आएगी क्योंकि मेकर चाहते कि ये फिल्म का ज्यादा से ज्यादा प्रमोशन हिंदी बेल्ट में हो क्योंकि कुश्पा जो फिल्म थी पहला बाग वो तेलुबू से ज़्यादा हिंदी बेल्ट में हिट रही थी तेलुबू स्टेट में कुस्पावन एवरेज रही थी जबकि हिंदी बेल्ट में ये फिल्म ब्लॉकबस्टर रही थी यही रीजन है कि मेकर से फिल्म का हिंदी प्रमोशन ज़्यादा करेंगे और इसलिए ये फिल्मा की जो आइटम गल है वो हिंदी इंड़स्टी से ली गई है वो भी दिशा पतानी को दिशा पतानी भी एक बहुत ही अच्छी रांसर है और वो गॉर्जियस और ओड भी है तो वो अल्लो अर्जुन के साथ उनकी जोड़ी भी जचेगी और हमें आइटम सौंग काफी धमा के दार देखने को मिलेगा प्रस इसके लिए आपको थोड़ा सा इंतिजार करना पड़ेगा क्योंकि जो रिपर्ट सामने आ रही है इसमें बताया जा रहा है कि ये फिल्मा का आइटम सौंग अगले महिने शूट किया जाएगा और फिर जब ये फिल्मा रिलिज होगी उनसे एक दो महिने ये फिल्मा का आइटम सौंग हमें देखने को मिल जाएगा फिलाल बात करें मैं आटम सॉंग की शूट की तो वो अगले महिने होगा तो दोस्तों आप कितने एक्साइटेड एक उसपाटू के आटम सॉंग को लेकर हमें कमेंड बॉक्स में जरू बताए यह निस पसंद आई है तो उसे लाइक करें आगे की हर नई अपडेट के लिए फिल्मेज आसूस को जरू सबस्क्राइब करें